दोस्तों, आज हम आप सबको बताने वाले हैं कि किसी भी फ़ोटो पर आप डेट को किस प्रकार से मेंशन कर सकते हैं। जैसा कि आप सबको पता है, अगर आप कोई भी फॉर्म फिलअप करते हैं तो उसमें क्या करता है, डेट खोजता है मेंशन किया हुआ, नहीं तो फॉर्म रिजेक्टेड कर दिया जाता है। तो बिल्कुल इजी तरीके से आप सबको सिखाएँगे कि किस प्रकार से आप भी अपने फ़ोटो पर डेट को मेंशन कर सकते हैं। तो चलिए सबसे पहले आपको pixllab ओपन करना है और pixllab जो है आपको प्ले स्टोर पर मिल जाएगा। तो दोस्तों, जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा। देख सकते हैं कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आएगा ओपन करने पे। तो सबसे पहले आपको क्या कर लेना है फ्रेंड, यहाँ पे चौथे नंबर पे आना है, इस पे आकर के क्लिक कर लेना है। देख सकते हैं इस पे आने के बाद, क्लिक करने के बाद यहाँ पे फ्रॉम गैलरी का ऑप्शन शो कर रहा है। तो आपको क्या कर लेना है, फ्रॉम गैलरी पे आने के बाद उस फोटो को सिलेक्ट करना है जिस photo pe date को मेंशन करना है। तो चलिए हम फोटो को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं हम अपने गैलरी पे आ चुके हैं और गैलरी पे आने के बाद हम अपने फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेते हैं। तो फ़ोटो को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पे देख सकते हैं फ़ोटो, जिस भी photo pe date डालना है वो फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेते हैं। सिलेक्ट करने के बाद आपको इस प्रकार से घुमा लेना है। घुमाने के बाद क्या कर लेना है, यहाँ पर से कटिंग कर लेना है फ़ोटो को। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं इस प्रकार से करके इस प्रकार से इसको फ़ोटो को आप जिस भी साइज में लाना चाहें ला सकते हैं।
इस पे क्लिक।
और इस पे क्लिक करने के बाद देख सकते हैं दोस्तों, इस पे क्लिक कर लेना है। इस पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे ए का ऑप्शन है, तो आपको सिंपल सा ए पे क्लिक कर लेना है। जैसे ए पे क्लिक करेंगे यहाँ पे पेंसिल का आइकन है, पेंसिल के आइकन पे क्लिक करके यहाँ पे लिख देंगे डेट ऑफ फ़ोटो। दोस्तों क्या लिख देंगे, date of photo. Date of photo लिखने के बाद आपको इस प्रकार से लिख देना है। लिखने के बाद दोस्तों देख सकते हैं date of photo, date of photo लिखने के बाद अपना डेट, जो भी डेट मेंशन करना चाहते हैं वो डेट को डाल लेंगे यहाँ पे। जैसे कि आज मान लेते हैं आज 28 तारीख है, तो 28 तारीख पे क्लिक करके इस प्रकार से करंट डेट लगता है कोई भी फॉर्म फिल करने पे, तो आप जो भी फॉर्म फिल करेंगे उस पर करंट डेट डाल सकते हैं। करंट डेट डालने के बाद आपको यहाँ पे ओके पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप ओके पे क्लिक कर लेंगे यहाँ पर से थोड़ा सा इसका साइज को कम कर लेना है। साइज को कम कर लेने के बाद आपको इस प्रकार से आना है और आने के बाद आपको क्या कर लेना है, यहाँ पे दिख रहा होगा ए बी फॉन्ट, तो आपको सिंपल सा ए बी फॉन्ट पे क्लिक कर लेना है। जैसे ही ए बी फॉन्ट पे क्लिक कर लेंगे आपको यहाँ पर दिख रहा होगा माई फॉन्ट। माई फॉन्ट पे आने के बाद लेमन मिल्क बोल्ड पे क्लिक कर लेना। लेमन मिल्क बोल्ड पे क्लिक करने के बाद आपको सिंपल सा क्या कर लेना है, कलर को सिलेक्ट कर लेना और ब्लैक को सिलेक्ट कर लेना, फिर राइट कर लेना। जैसे ही आप इस पर क्लिक कर लेंगे फिर इसको स्क्रॉल करेंगे, यहाँ पे स्ट्रोक का ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको सिंपल सा स्ट्रोक पे क्लिक कर लेना, इसको एनेबल करके वाइट को सिलेक्ट कर लेना, फिर राइट पे क्लिक कर देना है।
जैसे ही ये हो जाएगा फिर इसको स्क्रॉल करके यहाँ पे बैकग्राउंड ये लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कर लेना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे इसको अनेबल कर लेंगे। अनेबल करने के बाद वाइट वाले ऑप्शन पे क्लिक कर लेंगे। करने के बाद आप इसको पूरा बढ़ा लेंगे और सेकेंड वाले को भी पूरा बढ़ा लेंगे। इसके बाद इस पर राइट पे क्लिक कर लेंगे। और दोस्तों यहाँ पर देख सकते हैं इस प्रकार से आप इसको रख सकते हैं, इस प्रकार से थोड़ा बड़ा करके और यहाँ पे इसको रख सकते हैं। रखने के बाद दोस्तों यहाँ पर सेव का ऑप्शन है, यहाँ पर से यहाँ पे दिखा देते हैं। यहाँ पे करने के बाद आपको क्या कर लेना है, सिंपल सा यहाँ पे सेव का ऑप्शन है और यहाँ पे आने के बाद आपको क्या कर लेना है, इसको पहले बराबर में कर लेते हैं। बराबर में करने के लिए यहाँ पे आ जाना है और आने के बाद यहाँ पे इक्वल पे क्लिक करके और यहाँ पर से बराबर करके यहाँ पर से क्या कर ले सकते हैं, सेव इमेज यहाँ पर से सेव कर लेंगे। जैसे ही सेव कर लेंगे आपके गैलरी में सेव होकर के भी दिखा देते हैं।
तो गैलरी आ जाएगा फिर।
सेव होने के बाद आप अपने गैलरी में देख सकते हैं फ़ोटो को, देख सकते हैं दोस्तों photo pe date mention हो चुका है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब कर लें और मिलते हैं अगले वीडियो में।